Hello students, let's see this question. Here we have in a quadrilateral ABCD, uh, sum of angle A plus C is 2 times of double है बेटा किसका B plus D का। A बेटा हमें गिवन है 140 डिग्री, ठीक है, और बेटा D हमें गिवन है, D हमें गिवन है बेटा 60 डिग्री। तो हमें एंगल B बताना है। बेटा हमें एक चीज पता है, angle sum property of quadrilateral क्या होती है? चारों एंगल्स का सम कितना होता है बेटा? 360 degree. Angle sum property of quadrilateral, ठीक है बेटा, कितना हो जाएगा ये हमारे पास 140। पहले हम एक काम कर सकते हैं, क्या हम इसको a प्लस सी लिख दें, ठीक है, और इसको b प्लस डी लिख दें। तो क्या मैं a प्लस सी को बेटा double of b plus D लिख सकती हूँ, क्योंकि ये चीज़ हमें गिवन थी। तो एक तरह से बेटा क्या मिल जाएगा, 3 times of b plus 3 times of d is equals to 360। क्या मिल गया, 3 कॉमन ले लिया, b plus d 360। तो बेटा b प्लस d जो हमें मिल गया का सम 360 बाय 3 मतलब कितना आ गया 120। D बेटा हमें ऑलरेडी गिवन है 60 है, तो एंगल B कितना हो जाएगा, एंगल B कितना हो जाएगा बेटा 120 माइनस 60, तो कितना बचा बेटा 60 डिग्री, और यही हमें फाइंड करना था। It means option A is the correct answer. I hope this is clear to you. Thank you.